एक जंगल में रानो चिड़िया अपने पति और बच्चों के साथ रहती थी और बच्चों की समर वेकेशन की छुट्टियां भी लग चुकी थी। एक दिन चिंकी चिड़िया reel dekh रही थी। माँ माँ देखो, सभी पक्षी केदारनाथ जा रहे हैं और वहाँ जाकर हम भी रील बना लेंगे। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपके पापा से फ़ोन करके पूछ लेती हूँ। हेलो, अजी सुनते हो, क्या हम सब केदारनाथ चले? बच्चों का समर वेकेशन भी स्टार्ट हो चुका है। हाँ हाँ ठीक है, तुम सब पैकिंग कर लो, कल ही हम केदारनाथ यात्रा के लिए निकल पड़ेंगे। अगले दिन रानो चिड़िया का परिवार केदारनाथ यात्रा के लिए घर से निकल जाते हैं। कुछ ही दूर जाने के बाद रानो चिड़िया का परिवार ट्रेन में बैठ जाता है और अगले दिन देहरादून पहुंच जाते हैं। देहरादून पहुंचकर रानो चिड़िया का परिवार एक बस में बैठकर गौरीकुंड पहुंच जाते हैं। अजी सुनते हो? हाँ बोलो। हमारी चिंकी चिड़िया बेटी को किसी पक्षी के ऊपर बैठा दीजिए, वो केदारनाथ की यात्रा नहीं कर पाएगी। ठीक है रानो चिड़िया, मैं अभी किसी पक्षी को बुलाकर इसको बैठा देता हूँ। रानो चिड़िया और कालू कौवा पैदल यात्रा शुरू करते हैं। रास्ते में, माँ माँ सुनो तो, मेरी रील बना दो ना। हाँ हाँ क्यों नहीं बेटा। जैसे ही रानो चिड़िया रील बनाने लगती है, बर्फबारी होने लग जाती है। ओफो चिंकी बेटी, बर्फबारी हो रही है, जल्दी से नीचे उतरो और यहाँ एक टेंट है, यहाँ पर बैठ जाते हैं। बर्फबारी रुकेगी तो हम यहाँ से निकल जाएंगे। थोड़ी देर के बाद बर्फबारी रुक जाती है और रानो चिड़िया का परिवार फिर से यात्रा शुरू कर देते हैं। अजी अजी, हम तो चार किलोमीटर दूर ही चले हैं, मैं तो बहुत थक चुकी हूँ, ऐसा लग रहा है कि फेफड़े निकल ही जाएंगे, बहुत थकान हो रही है। हाँ हाँ रानो, रील्स देखकर तो ऐसे आए थे कि केदारनाथ की यात्रा बहुत सिंपल है, यहाँ आकर पता चला कि केदारनाथ यात्रा करना बहुत ही मुश्किल काम है। चलो चलो रानो चिड़िया, यात्रा तो करनी ही पड़ेगी, अभी तो हम गंगोत्री भी नहीं पहुँचे हैं। माँ माँ अब क्या करें, देखो ना आगे बहुत भीड़ है। हाँ हाँ बेटा बहुत भीड़ है, कैसे हम केदारनाथ के दर्शन करेंगे। चिंकी बेटा, हमें reel देखकर केदारनाथ यात्रा पर नहीं आना चाहिए था। रानो चिड़िया का परिवार जैसे तैसे करके गंगोत्री पहुंच जाते हैं और गंगोत्री पहुंचकर मंदिर के दर्शन करते हैं और नदी के किनारे जैसे ही रानो चिड़िया अपनी फैमिली की रील बना रही होती है, तभी अचानक रानो चिड़िया का पैर फिसल जाता है और चोट लग जाती है।
आसपास के पक्षी सभी रानो चिड़िया के पास आ जाते हैं। अरे बहन, भगवान के दर्शन करने आई हो या रील बनाने के लिए? देखो क्या असल हुआ तुम्हारा। रानो चिड़िया की हालत इतनी खराब हो चुकी थी कि रानो चिड़िया के परिवार को बिना दर्शन किए ही घर लौटना पड़ा। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि चारों धाम यात्रा पर भक्ति भाव से जाए, ना कि रील बनाने के उद्देश्य से। सावधानी रखें और मिलते हैं अगली वीडियो में। mishu tuni tv subscribe. रानो चिड़िया सुबह सुबह उठकर चाय बना रही होती है, तभी किचन में रानो चिड़िया की सास काली कोवी आती है।
अरे चिड़िया बहू, क्या बना रही हो? कुछ अच्छा सा बना दो, दाल बाटी ऐसा कुछ।
अरे माँ जी, अभी मैं चाय बना रही हूँ। रात की पालक पनीर की सब्जी फ्रिज में रखी है।
देखो चिड़िया बहू, मुझसे ये पनीर वनीर एक बार ही खाया जाता है। अगर तू चाहती है कि मैं एक सब्जी को तीन बार खाऊं, ये तो मुश्किल है बहू।
ठीक है माँ जी, मैं आपके लिए आलू की सब्जी बना देती हूँ। आज जिसे जितनी पनीर की सब्जी खानी है वो खा ले, बाकी पनीर की सब्जी मैं फेंक दूंगी।
अरे चिड़िया बहू, अन्न का अपमान नहीं करते। तेरे माँ बाप ने तुझे कुछ बताया नहीं? अन्न के अपमान से हम कितने बड़े पाप के भागीदार बनते हैं।
ठीक है माँ जी, परसों वाली आलू की सब्जी मैंने फेंकी नहीं है, मैं उसी से छोंक लगाकर आपके लिए गर्मा गर्म पूरी बना देती हूँ।
अरे रे, ये चिड़िया बहू तो एक नंबर की आलसी है, मेरे लिए थोड़ी सी सब्जी भी नहीं बना सकती। ये सब मेरे भाषण के चक्कर में हुआ है। मुझे भी क्या जरूरत थी इतने बड़े लेक्चर देने की। अब ये मुझे ही बासी सब्जी खिला देगी।
रानो चिड़िया और काली कोवी आपस में बात कर रही होती है, तभी उसकी पड़ोसन नीलू चिड़िया आती है और आवाज़ लगाती है।
अरे अरे काली कोबी, कहाँ है तू? ये ले, मैं तेरे लिए आलू मटर की सब्जी और पूरी लाई हूँ, एकदम गर्मा गर्म है।
अरे क्या बात है नीलू चिड़िया, तुम ही हो जो मेरे दिल की बात सुन लेती हो। देख, मैं अभी रानो चिड़िया बहू को पूरी सब्जी बनाने के लिए बोल रही थी।
अरे अरे, पड़ोसी पड़ोसी के काम नहीं आएंगे तो कौन आएगा?
इतना बोलकर नीलू चिड़िया वहां से निकल जाती है, लेकिन काली कोवी बिना चाय पिए गर्मा गर्म आलू पूरी खाने लगती है। तभी रानो चिड़िया अपनी सास के लिए चाय लेकर आती है।
माँ जी, आप चाय नहीं पिएंगी?
आपको इतनी भूख लगी थी तो आप मुझसे कह सकती थी।
अरे रानो चिड़िया, नीलू इतना अच्छा खाना बनाती है, बाद में खाऊं या अभी खाऊं, खाना तो मुझे ही है, तो मैंने सोचा गरम गरम ही खा लूं।
रानो चिड़िया मन ही मन सोचती है।
माँ जी के मन में ये तक नहीं आया कि बहू को भी पूछ लूं। अब दोपहर में भी इनको ताज़ा ताज़ा गरम गरम खाना चाहिए और मुझे पाँच दिन से फ्रिज में रखा खाना खिलवा रही है।
अरे चिड़िया बहू, यहाँ खड़ी क्यों है? चल जा यहाँ से, बाकी का काम कर ले। अब वैसे भी चिड़िया बहू तू अकेले क्या ही खाना बनाएगी, फ्रिज में दो तीन दिन पहले सब्जी और चावल रखे हैं, तो उनमें से कुछ भी गर्म करके खा लेना।
ई माँ जी, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता।
क्या बोली चिड़िया बहू?
ना ना, मैं कहाँ कुछ बोली, खा लूंगी माँ जी।
अब रानो चिड़िया खाना नहीं बनाती और फ्रिज में से पुरानी सब्जी, आटा, चावल, पनीर सब फेंक देती है।
कल ही तो मैंने बासी सब्जी खाई थी, उसके कारण मेरे पेट में बहुत दर्द हुआ था। अच्छा है आज सब फेंक दिया, अब रोटी बना लेती हूँ।
तभी रानो चिड़िया की सास काली कोवी आ जाती है। अरे चिड़िया बहू, तूने खाना खा लिया होगा तो चल अब थोड़े दाल चावल बना दे, सुबह पूरी सब्जी खाई है, वो अब जाकर पचा है।
लेकिन माँ जी, मैंने तो फ्रिज में रखा बासी खाना तो फेंक दिया है।
अरे चिड़िया बहू, तुझे पता है कि नहीं सब कितना महंगा आता है।
आप तो बासी खाना खाती नहीं हो और ऊपर से मुझे ही खिलवा देती हो। आपको पता भी है बासी खाना खाने से कितनी बीमारियां पनपती है?
है भगवान, चिड़िया बहू क्या बोल रही है तू? ऐसा कुछ भी नहीं होता, मैं अपने जमाने में बहुत बासी खाना खाया करती थी। खैर चिड़िया बहू, जब से तू मेरे घर में आई है तब से नुकसान पे नुकसान करवा रही है। चिड़िया बहू, तूने मुझसे एक बार भी नहीं पूछा कि माँ जी फ्रिज में रखे बासी खाने का क्या करना है, बस फ्रिज साफ कर दिया और बासी खाना फेंक दिया।
अरे माँ जी, उस दिन मेरी तबीयत खराब हो गई थी, वैसे भी बासी खाना खाना अच्छा नहीं होता।
बोल तो ऐसे रही है जैसे कि तेरा बाप तुझे रोजाना गरम गरम खाना खिलाया करता था।
हाँ जी, आपको जो कहना कह लो, मेरे पापा के ऊपर मत जाओ।
दोनों में बहुत झगड़े होते हैं और फिर रानो चिड़िया थोड़ी देर बाद चुप हो जाती है।
अरे चिड़िया बहू, आज के बाद ऐसी गलती कभी मत करना।
रानो चिड़िया बिना कुछ कहे वहां से चली जाती है। समय गुजरता गया। एक दिन रानो चिड़िया काली कोबी सास के लिए चावल बनाती है। रानो चिड़िया और काली कोबी खाना खा ही रहे होते हैं, तभी वहां नीलू चिड़िया आ जाती है।
अरे अरे क्या खा रही हो? काली को भी लगता है दोनों सास बहू ने कुछ अच्छा खाना बनाया है। अरे नीलू मौसी आप रुके रुके, मैं आपके लिए भी खाना लेकर आती हूँ।
फिर तीनों मिलकर खाना खाते हैं। नीलू मौसी खाना खाकर चली जाती है। खाना खाने के बाद चावल बच जाते हैं। ये देखकर रानो चिड़िया सोच में पड़ जाती है।
हे भगवान, ये चावल क्यों बच गए? अब मेरी काली गोभी सास फिर से फ्रिज में रखवा देगी और फिर दस दिन बाद फ्रिज में से निकालकर मुझे खाने के लिए बोलेगी।
अरे चिड़िया बहू, किसी सोच में पड़ गई, इस चावल को क्यों देख रही हो? चल इसे फ्रिज में रख दे, शाम को खा लेंगे। काली गोभी की बात सुनकर रानो चिड़िया मुंह बना लेती है, लेकिन रानो चिड़िया अपनी सास को कुछ नहीं बोल पाती और वो चावल को फ्रिज में रख देती है। समय गुजरता जाता है और साथ ही काली गोभी की बासी सब्जी रखने की आदत बढ़ती ही जाती है और बचे हुए बासी खाना अपनी बहू को खाने के लिए बोलती थी। और जब रानो चिड़िया बासी खाना खाने के लिए मना करती तो काली गोभी उसे बहुत ताना सुनाया करती थी। एक दिन रानो चिड़िया अपनी सास को सबक सिखाने की सोचती है। एक दिन रानो चिड़िया काली गोभी सास को बासी खाना परोसती है। अरे चिड़िया बहू, ये क्या है? मुझे बासी खाना क्यों खिला रही हो? कुछ ताज़ा बना के लाओ मेरे लिए।
अरे माँ जी, कैसी बात कर रही हो? ताज़ा खाना बनाऊंगी तो इस बासी खाने का क्या होगा? ये बच जाएगा। आपको भी पता है ना, चावल दाल कितने महंगे आते हैं। आप ही का तो सिखाया हुआ है।
<laughs> काली गोभी कुछ नहीं बोलती, उस बासी खाने को खाने लगती है। शाम को काली गोभी के पेट में जोर से दर्द होता है। हाय रे हाय, ये सब बासी खाने की वजह से तो नहीं हुआ। अरे चिड़िया बहू, जरा मेरे कमरे में तो आ, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है। फिर रानू चिड़िया अपनी काली गोभी सास के कमरे में आती है और डॉक्टर को जल्दी से फोन मिलाती है।
आपको फूड पॉइजनिंग हो गया है, लगता है आपने कोई बासी खाना खा लिया है।
ऐसा कहकर डॉक्टर चला जाता है। अरे चिड़िया बहू, मुझसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई। अब तू ऐसा कर, सब फ्रिज में रखा हुआ सारा बासी खाना बाहर फेंक दे।
अरे वाह, देर आए दुरुस्त आए। ठीक है माँ जी।